वनस्पति बहुमूल्य साधन है। पौधों, अब पेड़ पौधों से हमें इमारती लकड़ी प्राप्त होती है। कैसी? इमारती यानी कि महँगी लकड़ी। साथ ही ऑक्सीजन भी उत्पन्न होती है। किससे? पेड़ों से ही तो ऑक्सीजन मिलती है हमें। इसी के साथ फल, गोंद, कागज़ और कुछ दवाइयाँ भी हमें किससे मिलती हैं? कुछ दवाइयाँ भी हमें किससे? वनस्पति से प्राप्त होती हैं। दवाइयाँ यानी कि औषधियाँ, औषधियाँ। तो कुछ औषधियाँ भी हमें किससे? वनस्पति से। इसी के साथ आपका था वन्य जीव। अब वन्य जीव तो आप जानते हो, वन में रहने वाले जंतु हो गए, पक्षी हो गए, कीट हो गए, जलीय जीव यानी कि जीव, जंतु, पक्षी, कीट, यानी छोटी से छोटी चीज़, ये सभी जीव कौन से वन्य जीव कहलाते, जिनमें से हमें कुछ क्या क्या मिलता है, किसी से दूध, मांस, खाल या ऊन भी प्राप्त होता है। ठीक है, तो अब इसी के साथ थोड़ा वन्य जीव पे आगे प्राकृतिक वनस्पति का वितरण। अब आपने जो देखा है कि प्राकृतिक जो वनस्पति है उसे अलग-अलग जगह पर अलग-अलग जैसा, जैसे कि आपने बताया पहले कि अलग-अलग जनसंख्या निवास करती है तो अलग-अलग, कहीं ज़्यादा कहीं कम प्राकृतिक वनस्पति का भी वितरण है। तो वनस्पति की वृद्धि मुख्य रूप से तापमान यानी टेम्परेचर और आर्द्रता पर निर्भर करता है, यानी कि सरद गर्म वाला, इसको मौसम वेरिएशन चाहिए, मौसम में बदलाव वाली जगह ये जल्दी से पनप जाती है। विश्व की वनस्पति मुख्यतः चार प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की होती है, जैसे कि वन, घास स्थल, गुल्म और टुंडा। तो आपको टुंडा के नाम से जानकर बड़ी प्रसन्नता होगी कि जो टुंडा प्रकार की वनस्पति है वो सिर्फ ध्रुवों में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? ध्रुवों में। तो ये हमारे लिए उतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, बस इसके बारे में जानना है कि टुंडा जो वनस्पति है वो कहाँ पाई जाती है? ध्रुवों में। अब सबसे पहले आते हैं वन। तो वन कितने प्रकार के होते हैं? तो बेसिकली आपके वन दो प्रकार के होते हैं। कितने? दो। सबसे पहला होता है सदा रहित वन। सदा रहित वन वे वन होते हैं जो पूरी वर्ष भर विशाल वृक्ष हैं, जो पूरी वर्ष भर कैसे हरे भरे रहते हैं, तो हरा सदा हरित वन। दूसरा पर्णपाती वन, जो आर्द्रता कम होती है, यानी जहाँ पर वर्षा कम होती है, जहाँ गर्मी होती है, और ये बहुत कम सघनता से नहीं पाए जाते हैं। बस सदाहरित वन सघनता से पाए जाते हैं, ये सघनता कम होती है यानी दूर दूर पाए जाते हैं, यानी कि इनकी पत्तियाँ झड़ जाती हैं। फिर आता है आपका घास। सामान्य वर्षा वाले क्षेत्रों में छोटे आकार वाले वृक्ष या घास उगती है। तो जो छोटे आकार वाले वृक्ष होते हैं उन्हें ही घास कहते हैं, जिनमें विश्व के घास स्थलों का निर्माण होता है। और आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि जो घास है, बांस भी आपकी विश्व की सबसे बड़ी घास है। गुल्म क्या है? जहाँ पर बहुत ही कम वर्षा होती है, यानी कटीली झाड़ियाँ जैसे कैक्टस हो गया, तो ये राजस्थान जैसे इलाकों में होती हैं। कहाँ होती हैं? राजस्थान। तो राजस्थान कहाँ पर है आपका? राजस्थान भारत में है। और भारत में राजस्थान में कैसे वृक्ष होते हैं? कटीली झाड़ियों वाले होते हैं, जिसे गुल्म कहते हैं।
प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव का संरक्षण क्यों जरूरी है? संरक्षण का मतलब आपको बता ही चुका हूँ कि बचाव होता है, तो इनका बचाव क्यों जरूरी है थोड़ा इस पर डिस्कस करते हैं। तो वन हमारी संपदा है। कैसी संपदा है? प्राकृतिक संपदा है। पौधे जंतुओं को आश्रय प्रदान करते हैं। दूसरा, आपने देखा जो पेड़ पौधे होते हैं वो जीव जंतुओं को आश्रय यानी कि आवास, आश्रय मतलब आवास प्रदान करते हैं। और साथ ही परितंत्र यानी कि इकोसिस्टम को अनुरक्षित करते हैं यानी बनाए रखते हैं। अनुरक्षित करना यानी बनाए रखना। जलवायु में परिवर्तन और मानव हस्तक्षेप यानी कि जो आपका क्लाइमेट चेंज और जो ह्यूमन एक्टिविटी के कारण पौधे और जंतुओं के प्राकृतिक आवास नष्ट हो रहे हैं। आवास का मतलब उनका जल आवासीय वितरण यानी कि रहने का घर प्रकार हो सकते हैं। बहुत सी जातियाँ सुरक्षित नहीं है, यानी कि बहुत से जीव जंतु या बहुत से पेड़ पौधों की जो जातियाँ हैं वो असुरक्षित हैं। कुछ के ऊपर संकट उत्पन्न हो गया, कुछ लुप्त होने के कगार पर हैं और कुछ लुप्त भी हो चुकी हैं। इसीलिए राष्ट्रीय उद्यान, इसीलिए सरकार द्वारा, विश्व यूनेस्को द्वारा एक सहयोग से कि इन्हें सुरक्षित करने के लिए वन्य जीव अभ्यारण्य, जैव मंडल निश्चय, राष्ट्रीय उद्यान, ये विभिन्न प्रकार के पार्कों का निर्माण किया गया जिसके इन्हें सुरक्षित रखा जाएगा। राष्ट्रीय उद्यान वर्तमान और भविष्य की पीढ़ी के लिए एक से अधिक परितंत्रों को परिस्थित रखना, यानी एक से ज़्यादा परितंत्रों को बनाए रखना और एकता की रक्षा के लिए नामित किए गए कुछ प्राकृतिक क्षेत्र हैं। तो राष्ट्रीय उद्यान क्या है? एक प्राकृतिक क्षेत्र है जो प्रकृति के परितंत्रों की परिस्थितियों को बनाए रखने के लिए और वर्तमान में यानी आने वाली पीढ़ियों को देखने के लिए ये होता है। जैव मंडल निश्चय क्या होता है? तो इस वैश्विक नेटवर्क द्वारा जुड़े रक्षित क्षेत्रों की श्रृंखला है। जैव मंडल निश्चय वो है जिसके अंदर सुरक्षित क्षेत्रों की एक श्रृंखला आती है, जिसका संरक्षण यानी बचाव और जिसका डेवलपमेंट संबंधी इरादों को के रूप से इसे बनाया गया ताकि इन्हें डेवलप किया जाए और इनका विकास किया जाए। और इसी के लिए अंतर्राष्ट्रीय परिपाटी में C I T sorry C I T E S E S तो यह C I T E S ये एक संस्था बनाई गई जिसके अंदर प्राणी और पक्षियों को संरक्षण के लिए कुछ नियम रेगुलेशन बनाए गए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड वीडियो को सब्सक्राइब जरूर।